कुरोना काल में हो रही साधी आकरसन का केंदर बनी हुई हैं। बिवाई में आने वाले महमानों को सोसल डिस्टेंसिंग का पालंग कराने के लिए बदुपच्छ ने छेत की सैकड़ो एकड़ जमीन पर साधी का सामियान लगा दिया। दुला अपनी दुलहन को लेने हेली काप्टर से पहुचा जिसकी एक जलक देखने छेत की लोगों का हुजूम उमर पड़ा। यह अनूठा विवाय हुसंगावाज जिले की सिबनी मालवा तहसिल के मुडिया खेडी में आयोजित हुआ। जिसमें भाजपा के वरिष्ट ने रखते हुए आयोजित किया गया। बदपच्छ ने सोसल डिस्टेंसिंग का पालन करने के लिए अनुखा तरीका अपनाया। उनके द्वारा अलग अलग सामियाने में बरादियों को रुगने की विवस्था की गई। जिसमें एक सामियाने में दो ब्यक्तियों को रोका ग सामियाने और हेलीकाप्टर से आये दूले को देखने के लिए लोग सहर सहीत आसपास के गाउं से पहुच गए। समास से भी संभू माटी कहना है कि बरतमान में कुरोना काल चल रहा है जिसको देखते हुए परिवार के द्वारा निर्णाय लिया गया था कि बैवाहिक कार कारक्रम को कोविड-19 की गाइडलाइन के अनुसार किया जाएगा जिसको लेकर मातर 40-45 बरातियों के साथ इस कारक्रम को किया गया जिसमें दूले को हेलीकाप्टर से दूलहन को बिदा करने के लिए कारक्रम बनाया गया बरतमान में फैल रहे कुरोना वारेस संक्रमन को द यह क्या है हमारी भती जी की साधी है और साधी में कोराना को कोविड नाइंटी को मन्दे नजर देखते हुए और माननी प्रादामंत्री नरिन मोधी जी के लिए उसको mazhar madder देखते हुए हम लोगोंने सोचयल डिसस्ज Mississippi से गाओं न साधी करना है। समझा पहले यह साधी हम लोग भॉपाल से करना चाहते थे पर माननी प्रदान मंतरी जी और माननी मुखमंतरी जी जो दोनों ही साधी की भी संदेश पोचे नहीं हेलिकाप्टर में यह है कि बराद भी हम लोगों की लिमिटेट आई है और दूलया जो है कि इसलिए कि बराद हेलिकाप्टर से आया है कि ताकि उन्होंने का कि कोबिट को अर्दे नजर रखते हुए थोड़ा सा अपने सोसल और सेनिटाइजर का और पूरा फुल ध्यान रखा गया है है हाँ बिल्कुल क्या मैसेज देना शाहेंगे आप यही सब भी सोसल डिस्टेंसिंग का पालन करें और जो भी कोरोना की गाइडलाइन सरकार की तेह गई उसका ध्यान में रखते वे जो भी पालना करें उसकी